जिस दिन मद्यप्रदेश में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी उसके बाद आप दस दिन किन्ना और दस दिन के अंदर गैरंटी करके कह रहा हूं यहाँ पे आपका कर्दमाब हो जाएगा जिन्होंने मद्यप्रदेश में यह कहा था कि सभी किसानों का दो लाक रुपे तक का कर्ज माफ करेंगे और दस दिन के अंदर अगर कर्ज माफ नहीं हुआ तो हम मुक्कमंत्री हटा देंगे 2019 लोकसभा चुनाव से पहले तीन हिंदी पट्टी के राज्यों में भलही कॉंग्रेस ने जीत हासिल कर ली हो लेकिन जीतने के बाद भी कॉंग्रेस उन राज्यों में खुद को स्थापित कर पाने में नाकाम्याब दिखाई दे रही है मध्यप्रिदेश में 15 साल तक लगातार काबिज रहने वाली बीजेपी और उस दोरान प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे शिवराद सिंग चोहान जिन्हें पूरा मध्यप्रिदेश अपना मामा मानता है उनसे अपने दुख सुक कहता है वो आज भी जनता के हित के लिए निरंतर कारियों में जुटे हुए हैं अब लोगसभा चुनाव नस्दीक हैं तो मामा शिवराद सिंग चोहान 36 गड़ भी पहुँचे जो एक समय में बीजेपी का गड़ माना जाता था करीब 15 साल तक यहां बीजेपी ने राज किया था और मुखी मंतरी रहे रमन सिंग ने अपनी जिम्मेदारियों को बखू भी निभाया भी था लेकिन सत्ता में कॉंग्रेस आ गई और जनता से किये गए वादों को पूरा नहीं किये जाने से शिवराद सिंग बेहत खपा दिखाई दे रहे हैं उन्होंने नक्सल प्रभावित बस्तर लोकसभा क्षेत्र का दौरा तो किया ही साथ ही सुखमा और कोडा गाउं में चुनावी रैली को संबोधित भी किया और कॉंग्रेस के खिलाफ जम कर गुस्सा भी निकाला शिवराद सिंग चोहन ने कॉंग्रेस अध्यक्ष रहुल गांधी को इंटरनाशनल जूटा करा दिया है शिवराद सिंग चोहन के मताबिक अपने किये वादों को पूरा नहीं करने वाले रहुल गांधी इंटरनाशनल जुटेले हैं दुनिया में कोई सबसे बड़ा जूट है तो वो राहुल गांधी है। अगर कोई है तो राहुल गांधी है। का कर्ज ही माफ हुआ और नाही मुख्यमंत्री को उनके पद से हटाया ही गया। राहुल गांधी जी दुनिया के सबसे जूट बोलने वाले इनसान है। ये वो ही राहुल गांधी जी है जुनोंने मद्धुप्रदेश में ये कहा था कि सभी किसानों का दो लाक रुपे तक कर्ज माफ करेंगे। और दस दिन के अंदर अगर कर्ज माफ नहीं हुआ तो हम मुख्यमंत्री हटा देंगे। अब तक इस हिसाब से दस एक मुख्यमंत्री हट जाने चाहिए थे। शिवराज सिंग्ग चोहान यहीं नहीं रुके। एर स्ट्राइक पर कॉंगरिस की तरफ से की जा रही जंता को बर्गलाने की कोशिशों पर भी तंज कसा है। वह जो जहाए, वह करना अधिए डिलिए वह स्लॉपलगती है। वह जमनापूता जब मुई नहीं लेए अतरख सुना हुआ हुआ थो ही। झालत रहिए लिए अगूरगती दिए अधिविस्फ़ती दिए। अगाऊ को एक जब व्लॉपलगती बाइए। अभुस्तर की कॉंग्रेजिस सरे के सवाल करते हैं, बहुत सवाल आता है, ति ये हमारे देजिते नागरिट नहीं है, क्या बाजिस्ता चिभासा तो है, प्रमार आगे लागे लागे, एक मेता को मदबने के मुखमती रहे के लागे, वो ये क्याते से दो डठा, दूसरे एक म कॉंग्रेज के अभिहाल ही में जारी हुए मैनिफेस्टो की, जिस पर बीजेपी समेत कई लोगों ने कॉंग्रेज को घेरा है, कॉंग्रेज ने अपने मैनिफेस्टो में कुछ ऐसे वादे कर दिये हैं, जो देश हित में नहीं, बलकि देश द्रोह को बढ़ावा देने व डालने के लिए कुछ भी उट-पटांग बातने कर दी गई और सबसे बड़ी बात ये है कांग्रेस राष्ट द्रोह की सीमा तक चली गई है उन्होंने जो राष्ट द्रोह की धारा हटाने का की बात किया है वो धारा तो ऐसे लोगों के लिए जो देश के खिलाफ काम करते है उस धारा को हटाने की कौसित कभी पंडे जबालाल महरूजी ने नहीं की वोटों के लालच में कितना नीचे गिरेंगे ये सोच के तकलिफ होती है 2014 में चली मोदी लहर का असर 2019 में दिखाई देगा या नहीं ये तो 23 माई को जब परिणाम घोशित होंगे तब ही पता चलेगा लेकिन उससे पहले शिवराद सिंग चोहान ने 2019 में बीजेपी के जीतने और नरेंद्र मोदी के ही प्रधानमंत्री बनने का दावा किया है बतादे की शिवराद सिंग चोहान बीजेपी के राष्ट्रियो पाध्यक्ष है और 2019 के लोकसभाद चुनाव में बीजेपी की जीत सुनिश्चित करने के अथक प्रयास कर रहे हैं ऐसे में वो कॉंग्रस के जूटों की पोल खोल कर बीजेपी की जीत को और आसान बनाने की कवायद में जुटे हैं सब्सभा के चुनाव में कांग्रेश ने कई सब्ससे दिखाए एक बात क्याता हूं मैं शुकमवालो यह राहुल गांधी जी इंतर में जुटेले हैं सबसे बड़े जूटे दुनिया के सबसे बड़े जूटे अगर कोई हैं तो राहुल गांधी हैं राहुल गांधी जी दुनिया के सबसे जूंट बोलने वाले इनसान है ये वो ही राहुल गांधी जी हैं जुनों ने मद्प्रडेस में ये कहा था कि सभी किसानों का दो लाक रुपे तक का करज माफ करेंगे और दस दिन के अंदर अगर करज माफ नहीं हुआ तो हम मुक्क मंत्री हटा देंगे अब तक इस हिसाब से दस एक मुक्क मंत्री हट जाने चाहिए थे अब इतना वाला जुनों को सारा देश ख्यास टाइप पढ़ जाना से बशाए आदर वाले इस आधिरो टॉम्टेर्स के जीजिए माजिनी मेर्ड़ कर दोशिकी है जामना किता जब मुक्त एक मुक्त हुआ है आतर दुमार के उन्वाज के दुटा हुआ है तो देश दाइख के आतर दुमार के सब्सक्राइब रहे है अब उसका कोंग्रेस जिस सवाल करते हैं, बहने सवाल आखा है, ति ये हमारे देशे नागिटने हैं, या पाजस्तार चिभासा कुछा है, प्रमार आगे जाए, एक मेता को बहुत जिसे मुखमती रहे के पाखोंग, वो ये कहते हैं, दूसरे एक मेता जाते हैं, पुछ पु सीमा तक चली गई है, उन्हों ने जो राष्ट द्रोह की धारा हटाने का की बात की है, वो धारा तो ऐसे लोगों के लिए, जो देश के खिलाफ काम करते हैं, उस धारा को हटाने की कौस्त कभी पंडे जबालाल महरूजी ने नहीं की, वोटों के लालच में कितना नीचे ग से सलिए लेकाoten की काम अर बस्तर की धर्ति अधर कि लेकिन, अंगर बस्तर की धर्ति पर किसी ने किये, तन्वाड्या की धर्ति ने किये, वहाजी जलता पाइट की सरकारती ने किये, लेकिन अब मैं आफे पूर्टना दो पोचता हूँ, विछले विधान सभा के चुनाव में कांग्रेस ते कई सपने दिखाए एक बात क्यताओं में सुक्मावालो ये राहुल गांदी जी इंतर मेस्तर छुटे ले हैं सबसे बड़े छूटे दुनिया के सबसे बड़े छूटे अगर कोई हैं तो राहुल गांदी है